दोस्तों, मार्केट में अभी अभी Skoda इंडिया ने सबको चौंका दिया अपनी एक ज़बरदस्त गाड़ी को ऑफर करके और एक एक्साइटिंग प्राइस पॉइंट पर उसको लॉन्च करके। यहाँ पर उन्होंने इस गाड़ी को 7.89 lakh rupees ex showroom offer किया है, जहाँ पर आपको एक बहुत बेहतरीन peppy engine one litre turbo engine देखने को मिल जाता है और यहाँ पर ज़बरदस्त फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों, सुनने में ये आया है और रिपोर्ट्स के हिसाब से Skoda is planning to launch a CNG car in Indian market. उसके बारे में क्या डिटेल्स हैं, Skoda की आने वाले टाइम में इंडिया को लेकर क्या स्ट्रेटजी है, कौन कौन सी गाड़ियाँ इनकी आने वाली हैं, सीएनजी गाड़ी कब तक आ सकती है और कौन सी वो गाड़ी होगी और किस किस गाड़ी में आपको सीएनजी देखने को मिलेगी, इन सब तमाम चीजों के बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे और मैं आपके साथ में ये सारी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा। नमस्कार दोस्तों, आप हैं EM cars everymade cars पर, जहां पर आपको automotive related all sorts of information देखने को मिल जाती है विद कंप्लीट ऑनेस्टी। आगे बढ़ने से पहले I will request you to please subscribe this channel and press the bell notification icon ताकि आपको आने वाली वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों, आने वाले टाइम में Skoda इंडिया में एक अफोर्डेबल सेवन सीटर बनाने का प्लान कर रहा है और इंडस्ट्री रूमर्स के हिसाब से ये ब्रांड अपना पावर ट्रेन लाइनअप को एक्सपेंड करना चाहता है सीएनजी इंजन के साथ में। जैसे ही सीएनजी इंजन किसी भी गाड़ी के साथ एसोसिएट हो जाता है, वहां पर अफोर्डेबिलिटी बढ़ जाती है। भले ही शुरू में अस्सी हजार नब्बे हजार रुपए आपका एक्स्ट्रा जाता है, पर उसके बाद में आपकी रनिंग कॉस्ट लगभग आधी हो जाती है पेट्रोल के मुकाबले। और ये कौन सा मॉडल होगा जिसमें आपको सीएनजी देखने को मिलेगी, इसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों, आज की डेट में इंटरनेशनली अगर देखा जाए तो Skoda जी टेक सीएनजी और एलपीजी पावर ट्रेन ऑफर करता है डेढ़ हजार सीसी टीएसआई इंजन के साथ में, जहां पर एलपीजी पावर ट्रेन इसने ऑफर की है ऑक्टेविया और फाबिया के साथ में। अगर इंडिया की बात करें तो ये ब्रांड एक्सपेक्टेड है अपने जी टेक सीएनजी पावर ट्रेन को एक हजार सीसी वाले टीएसआई इंजन के साथ में प्रोड्यूस करने के लिए। अब ये आपकी पहली Skoda एसयूवी होगी जो कि एक सीएनजी पावर ट्रेन के साथ में लॉन्च होगी और ये आपको Skoda kylaq में देखने को मिल सकता है। अब मैं ये तो नहीं कहूंगा कि kylaq जो अभी दिसंबर चार को लॉन्च होने वाली है वहां पर आपको सीएनजी पावर ट्रेन देखने को मिलेगा, लेकिन आने वाले टाइम में डेफिनेटली Skoda की ये प्लानिंग होगी कि वो अपनी kylaq को एक हजार सीसी टर्बो पेट्रोल यूनिट के साथ में सीएनजी पावर ट्रेन के साथ ऑफर करें। जब ये टेक्नोलॉजी kylaq के साथ ऑफर होगी उसके बाद ये सेम टेक्नोलॉजी आपकी कुशाक और स्लाविया में भी जाएगी। और दोस्तों, इंडस्ट्री रिपोर्ट्स की अगर बात करें तो यहाँ पर कंपनी की मिड साइज एसयूवी कुशाक एक सीएनजी टेस्टिंग किट के साथ में देखी भी गई थी 2022 में, और वहां पर ये रिपोर्ट्स भी आई थी कि Skoda बहुत जल्दी एक नया पावर ट्रेन जो है वो ऑफर करने वाला है कुशाक के साथ में। अगर ये लॉन्च हो जाती है गाड़ी Skoda Kylaq CNG power train के साथ में, तो ये देश की दूसरी सीएनजी गाड़ी होगी जो कि एक टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ में ऑफर होगी। पहली आपकी टाटा नेक्सॉन आपको देखने को मिलती है, लेकिन अभी ब्रांड की तरफ से कुछ भी इसका ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है। उसके अलावा दोस्तों, यहाँ पर Skoda देश में एक स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड और एक माइल्ड हाइब्रिड इंजन भी लॉन्च करने वाला है। जैसे जैसे पावर ट्रेन की डिमांड इंक्रीज होंगी, ज़्यादा से ज़्यादा उसको अफोर्डेबल करने के लिए, ताकि फ्यूल एफिशिएंसी जब कस्टमर्स को ऑफ़र होगी तो डेफिनेटली ब्रांड की तरफ़ अट्रैक्ट होंगे। आज की डेट में अगर देखा जाए तो 1000 सीसी वाला जो आपका टीएसआई इंजन है और डेढ़ हज़ार सीसी वाला जो इंजन देखने को मिलता है, वहाँ पर उनकी परफॉर्मेंस बहुत शानदार है, लेकिन उनका माइलेज इतना ज़बरदस्त और इतना एक्साइटिंग नहीं है। अगर skoda kylaq की यहाँ पर बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर ये गाड़ी अभी अभी अनवील हुई है और यहाँ पर इसका starting price 7.89 lakh rupees ex showroom रखा गया है पैन इंडिया। उसके साथ साथ इसकी फुल लिस्ट और प्राइसिंग अभी अनाउंस होनी बाकी है। डिज़ाइन वाइज दोस्तों ये कॉम्पैक्ट एसयूवी है, सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी है और यहाँ पर आपको signature butterfly grille, split LED headlamps, sleek DRLs, honeycomb air dam इसके पैकेज में देखने को मिल जाते हैं। अगर इंटीरियर की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 10 इंच का infotainment system, wireless Android Auto, Apple CarPlay, powered front seats, wireless phone charger, single pane sunroof जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। इस गाड़ी का एक यूएसपी और है दोस्तों, यहाँ पर आपको मासिव बूट स्पेस 446 लीटर्स का देखने को मिल जाता है। आने वाले टाइम में दोस्तों जैसे ही kylaq के बारे में फर्दर इंफॉर्मेशन, प्राइसिंग वगैरह आएगी, मैं इसके COMPARISON वीडियोस, इसका वेरिएंट स्पेसिफिक वीडियोस कि कौन सा वेरिएंट सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है जरूर लेकर आऊँगा। और इसको इसकी कॉम्पिटिटर कार से जो कि मार्केट में ऑलरेडी सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी में देखने को मिलती हैं, आपकी नेक्सॉन हो गई, वेन्यू हो गई, BREZZA हो गई, एक्सयूवी थ्री एक्स हो गई, उनके साथ में इसके COMPARISON वीडियोस भी लेकर आऊँगा। आई होप दोस्तों ये वीडियो देखकर आपको जानकारी मिली होगी कि Skoda का क्या कुछ प्लान है इंडिया को लेकर और क्या कुछ हमें फ्यूचर में इससे देखने को मिल सकता है। इसी तरह की इंफॉर्मेटिव और सिंपल वीडियोस के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिएगा। Thank you so much for watching this दोस्तों। Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।